तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो मैंने आपको नोएडा भी विजिट कराया, ग्रेटर नोएडा विजिट कराया, साथ में आपको गाजियाबाद भी आपको विजिट कराया। तो काफी दिनों बाद आज हमें मौका मिला है Jewar Airport आने का। तो यहाँ पर हम आपके लिए जो लेकर आए हैं, एक प्रोजेक्ट लेकर आए हैं जो कि रेजिडेंशियल रहने वाला है और वही आज हम विजिट करने वाले हैं। और फिलहाल हम जो खड़े हुए हैं, अभी आप पीछे देखेंगे Jewar Airport वाला आपका टोल रहने वाला है ये। और जो Jewar Airport है यहाँ से मात्र आपका सिर्फ दो किलोमीटर की दूरी पर है। और जिस प्रोजेक्ट पर हम यहाँ से जा रहे हैं उसकी दूरी यहाँ से मात्र छह किलोमीटर की रहने वाली है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो आपका Jewar Airport रहने वाला है वो आपका कुछ ही महीने के अंदर फुल्ली फंक्शनल हो जाएगा, जहां से आपकी फ्लाइटें उड़ना स्टार्ट हो जाएंगी। और साथ में ही जैसे ही आपका एयरपोर्ट ओपन होगा तो यहाँ पर आपकी ढाई सौ बड़ी कंपनियां जो कि नामी गिरामी हैं वो भी अपनी कंपनियों का उद्घाटन करने वाली हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देते हैं आपको जानकारी कि ये इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको क्या मिलने वाला है, किस प्राइस में मिलने वाला है और प्रोजेक्ट किस टाइप का रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है भीषम शर्मा और एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल The Family Helper में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम उस लोकेशन पर आ चुके हैं जहां पर ये प्रोजेक्ट रहने वाला है जिसकी हमने बात की थी। और मैं पहले आपको यहाँ की कनेक्टिविटी आपको दिखा देता हूँ। सामने यहाँ से अगर आप देख पाएंगे तो सामने आपको यमुना एक्सप्रेसवे साफ आपको नजर आ रहा होगा। और यमुना एक्सप्रेसवे से ये आप जो रोड देख रहे हैं ना, ये चालीस फीट प्लस ये रोड है। और जो कि ये रोड जो आपका सीधा जा रहा है ना, ये लेफ्ट में जो रोड जा रहा है ये सीधा जा रहा है आपका अलीगढ़ पलवल रोड को। और यहाँ से जो दूरी रहने वाली है इस प्रोजेक्ट से उस रोड की, वो मात्र तीन सौ मीटर की दूरी रहने वाली है, जो कि आपकी वॉकिंग डिस्टेंस ही रहने वाली है। साथ में ही अगर मैं बात करता हूँ यहाँ से वृंदावन मथुरा की, तो यहाँ से मात्र आपको एक घंटा लगने वाला है। कृष्ण जी के दर्शन भी आप आसानी से यहाँ से कर सकते हैं। दूसरी बात करते हैं, अगर आपको ताजमहल देखना है या आगरा आपको घूमना है तो यहाँ से मात्र आपको डेढ़ घंटे के अंदर आप आगरा पहुंच सकते हैं। साथ में अगर आप आसपास का पूरा एरिया देखेंगे जिस प्रोजेक्ट पर हम आए हैं, एरिया आपको पूरा बसा हुआ नजर आएगा। तो ये जो एरिया रहने वाला है आपको पूरा बसावट के अंदर ये रहने वाला है। और ये जो प्रोजेक्ट आपका रहने वाला है ये सामने आप देख पा रहे हैं, ये वो प्रोजेक्ट रहने वाला है जो कि आपका आबादी के बिल्कुल बीचों बीच रहने वाला है। मैं इस प्रोजेक्ट के नाम की बात करूँ तो Radhe कुंज सोसाइटी के नाम से ये प्रोजेक्ट रहने वाला है। तो दोस्तों अभी हमने आपको उस छत से आसपास का पूरा एरिया दिखाया था कि यहाँ पर आपको कितनी बसावट देखने को मिलती है। और ये आपका 40 फुट प्लस रोड है। और और ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं ना साथ में आप, ये आपका हॉस्पिटल रहने वाला है जो कि काफी जल्द यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। और ये इसकी एंट्री रहने वाली है और इसी के साथ में इसका आउट रहने वाला है। तो इसमें इसमें आपको दो एंट्री मिलने वाली है, ये आपकी एंट्री रहेगी और साथ से आपका आउट रहने वाला है, जो कि आपको बहुत ही कम सोसाइटी के अंदर देखने को मिलता है। बाकी अब अंदर चलते हैं, अंदर आपको दिखाते हैं। तो ये प्रोजेक्ट रहने वाला है। बाकी जैसा मैंने बताया आपको, ये जो प्रोजेक्ट रहेगा आपका पूरा तीन एकड़ में रहने वाला है। इसके अंदर जो मेन एंट्री आपको दी गई है वो बीस फुट की दी गई है। बाकी इंटरनल जो रोड दी गई है वो आपको अठारह फीट की दी गई है। और आसपास आप देख सकते हैं चारों तरफ पूरी बाउंड्री वॉल आपको इस सोसाइटी के अंदर देखने को मिल जाएगी। साथ में अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर प्लॉट साइज की, तो यहाँ पर आपको जो मिनिमम साइज मिलता है ना वो मिलता है आपको सत्तर गज का। उसके ऊपर जो आपको साइज मिलेगा सौ गज आप ले सकते हैं, डेढ़ सौ ले सकते हैं, दो सौ ले सकते हैं, ढाई सौ भी ले सकते हैं, जो भी साइज चाहिए आपको वो मिल जाएगा। बाकी आसपास जैसे मैंने आपको दिखाया बसावट आपको प्रॉपर यहाँ पर आपको मिल जाती है। खास बात इस सोसाइटी की ये रहने वाली है, ये पूरी बसावट के बीचों बीच रहने वाली है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जंगल के बीच में ये सोसाइटी रहने वाली है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, चाहते हैं अभी बना के रहना भी तो भी आप यहाँ पर बना के रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको हर वो फैसिलिटी मिल जाएगी जो एक इंसान को जरूरत होती है। यहाँ से अगर आपको एजुकेशन के लिए स्कूल चाहिए सब कुछ नियर बाय मिल जाएगा, हॉस्पिटल चाहिए साथ में आपको हॉस्पिटल मिल जाता है। इसके अलावा चार से पाँच हॉस्पिटल आपको सराउंडिंग में आपको मिल जाते हैं, जिसमें आपके गवर्नमेंट भी आते हैं और प्राइवेट भी आते हैं। दूसरा जो आपका अलीगढ़ पलवल वाला जो रोड है, वहाँ से इसकी दूरी सिर्फ 300 मीटर की रहने वाली है, जो कि आप वॉकिंग डिस्टेंस पे रहने वाला है। आपने देखा होगा महिपालपुर, महिपालपुर में आज से 10 से 12-15 साल पहले लोगों को मौका मिला था वहाँ प्रॉपर्टी लेने का, जो और लोग ले नहीं पाए। आज की डेट में वो लोग वहाँ के बारे में सोचते तक नहीं है। तो वहाँ आप देख सकते हैं किस तरीके से तरक्की आ चुकी है। सेम फ्यूचर आपको Jewar Airport के आसपास एरिया में भी देखने को मिलने वाला है। तो ये तो होगी बाकी की जानकारी। और साथ में आपका लास्ट क्वेश्चन जो रहने वाला है वो रहने वाला है इस प्राइस का। तो ऊपर जो आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट है वो साढ़े सत्रह लाख रुपए का है, जिसमें आपको सत्तर गज का प्लॉट आपको मिल जाता है। बाकी अगर रेट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है पच्चीस हजार रुपये गज का रेट, जिसमें आपको Registri और Mutation प्रॉपर आपको मिलने वाली है। तो ये थी सारे प्रोजेक्ट की जानकारी। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिल गई होगी। बाकी कोई और जानकारी रह जाती है तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिया हुआ है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं और यहाँ पर आप विजिट भी कर सकते हैं। विजिट करने के लिए यहाँ पर अगर आपको आना है तो आप सीधा सेक्टर तिरसठ ऑफिस आ सकते हैं, जहाँ से आपको गाड़ी पिकअप करेगी और यहाँ पर आपको विजिट करा देगी। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे अगली कोई ऐसी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।